SKP 7 News कैमोर कैमोर में लूट की घटना का दो मास्टर माइन सहित 5 गिरफतार कैमोर जिले KNH 30 पत पर लूट की घटना का अंजाम देने वाले दो मास्टर माइन सहित 5 अपराद कर्मियों को पुलिस ने गिरफतार किया है बीते 12 एवं 13 माई को अपराद कर्मियों के द्वारा लगातार दो मोटर साइकल मोबाइल एवं पस लूट की घटना को अंजाम दिया गया था जिस संबंध में मोहनिया में थाना कांड संख्या 173 बटा 21 एवं 76 बटा 21 दर्च किया गया जिसके बाद पुलिस अधीक्षक कैमोर ने कांड की गंभीरता को देखते हुए मोहनिया पुलिस अवर निरीक्षक सह्थाना ध्यक्षराम कल्यान यादव एवं डियू प्रभारी संतोष कुमार वर्मा के नित्रित्व में एक टीम गठित की गठित टीम के द्वारा तकनी की अनुसंधान एवं मोबाइल सविलान्स के आधार पर इस गिरोह के सदस्यों का परदाफाश किया गया इसकी जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक कैमोर राकेश कुमार ने बताया कि अनुसंधान के क्रम में गठित टीम के सदस्यों को सूचना मिली की परस पिप्रा नहर के पास NH-30 पर लूट की घटना का अंजाम देने के लिए अपराद कर्मियों का जमावरा हो रहा है जहां पुलिस सविलांस के आधार पर चाप इमारी कर पांच अपराद कर्मियों को गिरफतार कर लिया जिन्होंने पुछताच के क्रम में उक्त दोनों घटना में शामिल होने की स्वीकारोक्ती बयान दिया उन्होंने कहा कि गिरफतार अपराद कर्मियों के पास से देशी राइफल एक, पिस्टॉल एक, जिंदा कार्तूस दो, लूट की मोटर साइकल दो, घटना में प्रयुक्त मोटर साइकल एक, लूटी गई मोबाइल दो, घटना में प्रयुक्त मोबाइल तीन एवं अन्य बरामत किया गया है कैमोर से शंभूनात सिंकी रिपोर्ट कि बारावन तेरह महीं को मोहनिया थाना के अंतरगत लगाता है दो अलग अलग इस्थखलाओं पर मौट साइक्ल की चिनेती की गएगी इसके आलोग मोहनिया थाना देख्षेवं बी आईयू परभारी की इद्वाइन टेंटीन बखेती गएगी इसके तारह लगाता है इस ग अनर्दक्ष मोरियां कि इनके द्वारा इस घटना का अंजाम दिया गया है विए राक्ती में रेट की गई बहां पर उनकी निसान देखी के आदाहत चार आने में उनकी जिर्फतारी टीवी इसमें इसका नाम गोहित है अमन है जिद्व्यांसू है मनीस है इन पांचों ही घटना में जो मरसाइकल लूटी ती उन दौनों की बरामदगी ती इसके अलाबा घटना में मरसाइकल ती गए ती इसके अपने एक राइफल और पिस्टल धीर के पास से जब दिया गया है जो गातूर चब दिये गये और 6 मुबाईल भी बिदिये गये अभी इन दोगों स लगाता है कि इनके दौरा और अन्न कौन कौन सी अपनाव का इंधान दिया है